इन शिकारणों की वज़े से सफेध होती है भारतिय नौसेना की यूनिफॉर्म बेहद रोचक है कहानी भारतिय नौसेना प्रित्वी पर बड़ी ताक्तों में से एक है चार दिसंबर को हर साल भारतिय नौसेना दिवस मनाया जाता है कहते हैं कि सफेद शान्ती का रंग है लेकिन नौसेना के लिए यह शक्ति और प्रभुत्व का रंग है नौसेनिक वर्दी भीर से अलग और पूपसूरत है साथ ही भारतिय नौसेना के पुरुशों और महिलाओं के लिए सफेद वर्दी गर्व है वर्दी पर सुनहरे रंग की धारियां होती है जो नौसेना के सफेद रंग के साथ चमकती है नौसेना की रॉयल वर्दी का विकास 1748 में हुआ जब अधिकारियों के लिए पहला समान नेम जारी किया गया था रॉयल नेवी की वर्दी का प्रमुक रंग नेवी ब्लू और सफेद है नौसेना में सफेद वर्दी का उपयोग करने के पीछे कई कारण है पुराने समय में कपड़े बनाने के लिए का पास व्यापक रूप से उप्यों की जाने वाली सामगरी थी जो सफेद रंग की होती है नौसेना सबसे पुराना वैश्विक पेशा भी है ऐसे में 9 सेनेकों द्वारा पेहने जाने वाले कपड़े का रंग भी सफेद हो गया सफेद रंगों के रंगावली में नहीं है सफेद रंग बनाने के लिए 7 रंग एक इकरित होते हैं और सफेद वर्दी साथ समुद्रों के एक इकरन का संकेत देती है वास्तव में सफेद हिंद्रद नुष के रंगों का एक संयोजन है जहाज जविद्युद्शक्ति विफलता हाँ ब्लाक आउट और संकर कॉल से मुक्त नहीं होती ऐसे में सफेद वर्दी खोज और बचाव प्रदान करने के लिए पहचान में मदद करती है अंधेरे में सफेद वर्दी को आसानी से पहचाना जा सकता है और प्रकाश में इसे समुद्र के नीले रंग की फ्रिष्ट भूमी में दूर से देखा जा सकता है सफेद रंग उश्मा का एक बड़ा रेफ्लेक्टर है और इस तरह सूरे के प्रकोब को दूर रखता है आम पोड़ पर गहरे रंग की कपड़े अधिक गर्मी को अवशोशित करते हैं चुंकि नौ सेने गर्मी में सफर करते हैं और सफेद वर्दी से ठंड़क बनी रहती है